नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक देसी बेर का जो पौदा होता है जिसमें एक छोटी छोटी बेर लगी होती है तो इस देसी बेर के पौदे को हम एक अच्छी कौल्टी का या अच्छी बेराइटी का बेर का पौदा कैसे बना सकते हैं तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हम ग्राफ्टेंग या वडिंग करके इस बेर के पौदे को एक अच्छी क्वाल्टी का हम बेर का पौदा बनाएंगे तो इस वीडियो को आप आखरी तक देखते रहें दोस्तो बेर के पौदे पर वडिंग करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए कुछ अच्छे कौल्टी की जो बेर के पौदे हैं उनकी ब्रांच और जब भी आप ब्रांच लेके आएं तो आप उसकी मौटाई देख लें लगबग जो पैंसिल की मौटाई है उसी मौटाई की आपकी जो ब्रांच होना चाहिए और आप ये और देख लें जब भी आप जो टहनिया किसी भी बैराइटी की जो बेर की पौदे की जो ब्रांच लाते हैं तो उसमें आप पौदे पर देख लें जो आपको फल हैं लगबग आपको हर साल उसमें फल लगना चाहिए अगर उसमें आपको फल नहीं लगते हैं त भग भग तीन से चार माईने पुरानी ब्रांच होना चाहिए आप वो नई ग्रोथ बाली ब्रांच लेखे ना आएं इंडिया में बेर के पौदे पर बड़िंग करने का जो सही समय है वो हमारा जुलाई अगस सितंबर इन महिनों पर हम बेर की बड़िंग बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और जो हमको रिजैल्ट है 100% मिलता है यह हमारा एक देशी बेर का पौदा है तो इस पौदे पर हम बड़िंग करेंगे तो सबसे पहले जितना हमने बड़ काटा है उसी साइच का इस ब्रांच पर हम कट माल लेंगे जिससे की जो हमारा बड़ है इस ब्रांच पर फिट हो जाए जो बेर के पौदे पर हम जो वड़िंग करते हैं इसको आप गर्मी के सीजन पर ना करें जो हमारा मार्च अपरेल सीजन होता है महिने होते हैं इस पर आप बड़िंग ना करें क्योंकि इस समय जो हमारा टेंपरेचर होता है बहुत ही जादा होता है और जादा टेंपरेच लगबाग 25 से 30 डिगरी का आपके टेंपरेचर हो तब ही आप इसको बड़िंग कर सकते हैं तो इस ब्रांच की जो उपर का इच्छाल है वो हम निकाल लेंगे और इसमें जो हम वर्ड है फिट कर देंगे देसी बेर के पौदे पर हम टी बड़िंग भी कर सकते हैं और इस पर हम वी गराफ्टिंग भी कर सकते हैं जिससे की जो हमारा देसी बेर का जो पौदा है एक अच्छी तरीके से उस पर fit हो जाए और इसके बाद आप एक polythin ले और polythin से इसको आप अच्छी तरीके से tight बांदे जिससे कि इसमें हवा या पानी इसमें ना जा पाए अगर इसमें अच्छे से आप इसको tight नहीं बांदेंगे तो इसमें हवा या पानी चली जाएगी और जो आपकी word है सूख जाएगी तो इसलिए इसको आप अच्छी तरीके से tight बांदे कि अच्छी तरीके से बांदे ए बांदें जाएगी तरीके से तरीके से छेशा से आपकी। दोस्तों लगबग एक महीना हो चुका है इस बड़िंग को करे हुए और जैसा कि आप यह देख पा रहा है इसकी अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रही है जो हमने बड़िंग करने के लिए जो पॉलिथिन कसी हुई थी तो उसको आप अभी ना काटें इसको आप लगबग तीन से चार महीने बाद काटें अगर इसको आप अभी काट देंगे तो जो आपकी हवा चलेगी हवा चनने से जो आपकी जो नई ग्रोथ जो ब्रांच है वो तूट सकती है तो इसको आप तीन से चार महीने हो जाएं तभी इस पॉलिथिन को आप काट के अलग कर दे तो इस परकार एक देशी बेर के पौदे को एक अच्छी क्वाल्टी का बेर का पौदा बना सकते हैं तो चली दोस्तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें